Hello everyone, welcome back to Aman Ki Baat. हम हाजिर एक और वीडियो में। अब आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किंग खान यानी कि शाहरुख खान की बॉक्स ऑफिस तबाही, पठान के box office prediction day number six यानी कि the all important Monday test के बारे में, पठान टू के बारे में, क्योंकि अभी एक प्रेस मीट हुआ है जिसमें मीडिया इंटरेक्शन हुआ, सबके बारे में बात करते हैं और वहीं से शुरू करते हैं हम लोग की जो मीडिया इंटरेक्शन हुआ, क्योंकि ऑल the S R के मतलब जितने लोग भी शाहरुख खान को एडमायर करते हैं वो सब के सब वेट कर रहे होंगे कि इस दिन का, क्योंकि जब वो मीडिया के सामने आए, जब वो बातें करें, क्योंकि when Shahrukh Khan talks you just sit back and admire the man. उनका विटीनेस, उनका ह्यूमर, उनका वे ऑफ टॉकिंग, वो जिस तरह से बात करते हैं दिन भर हम सुन सकते हैं। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जिनको कि वो बोलते रहे, बस ऐसा लगता है कि बैठे हो और सुनते रहो। उसमें से शाहरुख खान एक है, एस एस राजामौली, ये दो लोग हमको लगता है कि ये बोलते रहें और हम सुनते रहें, इस तरह का फीलिंग आता है। एंड शाहरुख खान को बहुत ज़्यादा मिस किया जा रहा था, इंटरव्यूज उनके, मीडिया इंटरेक्शंस, पब्लिक इंटरेक्शंस, तो फैंस लोग भी थे, मीडिया पर्सन भी थे, सब कोई थे और सबको thanks कहा बहुत ज़्यादा उन्होंने। और जॉन तो जॉन अब्राहम तो thank you ही बोल रहे थे, बस सिर्फ और सिर्फ इनको उनको वो सबको thank किया। Is a very media shy person, तो उन्होंने बहुत thank किया, लेकिन फिर भी बहुत कुछ बात हुआ और डेढ़ घंटा की ये पूरा इंटरेक्शन चला और बहुत ही मज़ेदार था। Shahrukh Khan was at its best, at his best once again. और जिस तरह से उनका जोक्स था सबसे ज़बरदस्त और सबसे मज़ेदार हमको लगा कि बेशरम रंग पे डांस करने के लिए जब सिद्धार्थ आनंद ने बोला तो शाहरुख खान ने बोला यार कपड़े थोड़े ज़्यादा पहने मैंने, मतलब उनका विटीनेस, उनका सेंस ऑफ ह्यूमर अलग ही लेवल का है और जो हाजिर जवाबी है वो नेक्स्ट लेवल की होती है। और वहाँ पे दीपिका, जॉन अब्राहम, जॉन अब्राहम और शाहरुख खान का ब्रोमांस देख के तो मज़ा ही आ गया। और बहुत लोग ये बोल रहे थे ट्रेलर जब निकला था तो यार जॉन अब्राहम ने शाहरुख खान के सवाल को इग्नोर किया, दोनों में बन नहीं रही है, जॉन अब्राहम खफा हैं वाई आर एफ से, शाहरुख खान से, ये वो सब का सब पानी में बह गया आज, क्योंकि जो ब्रोमांस देखने को मिला नेक्स्ट लेवल था यार, नेक्स्ट लेवल, और बहुत ही मज़ेदार था। यही मीडिया इंटरेक्शन और यही इंटरव्यूज हम लोग मिस कर रहे थे। इसी बीच पठान टू का भी एक तरह से अनऑफिशियली या ऑफिशियली जो बोलना है बोल लो, एक तरह से अनाउंसमेंट हो गया उसका, क्योंकि जब टीम ने बोला पठान टू पठान टू तो सिद्धार्थ आनंद ने बोला कि इंशाल्लाह, शाहरुख खान ने भी बोला बिल्कुल इस बार तो कमर तक हम बाल बढ़ाने के लिए तैयार हैं। तो देखो पठान टू तो बनने ही वाला है, स्पाई यूनिवर्स आगे बढ़ने वाला है, तो पठान टू बनने वाला है, अगला टाइगर बनेगा, वॉर टू बनेगा, ये सब बनने वाला है, हम सबको पता है। अब कितना जल्दी बनता है बस उसी का इंतजार है, वही देखने वाला बात होगा। लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त था वो मीडिया इंटरेक्शन, हम तो अभी ही देख रहे थे, डेढ़ घंटे का ये था और काफ़ी काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार, मतलब ओपी बहुत मज़ेदार था। शाहरुख खान जब हो तो वो मज़ेदार हो ही जाता है अपने आप में। और आ, बाकी अब अगर आते हैं थोड़ा मुद्दे पे, यानी कि काम का बात पे आते हैं, यानी कि डे नंबर सिक्स पठान कितना कमा सकती है ऑल इंपॉर्टेंट मंडे टेस्ट में। तो देखो मंडे टेस्ट जो होता है वो फ्राइडे से देखा जाता है। फ्राइडे को इसने कमाए थे थर्टी नाइन पॉइंट फाइव करोड़, वहाँ से अगर पचास परसेंट का भी ड्रॉप होता है यानी कि उन्नीस करोड़ भी कमाती है तो बहुत बेहतरीन माना जाएगा। वैसे तो सत्तर करोड़ मतलब सत्तर परसेंट भी चला जाए, तीस परसेंट भी कमाए तो भी बहुत अच्छा माना जाता है, क्योंकि पठान का जितना कमा रहा था तीस चालीस पचास वो बहुत ज्यादा था। तो अगर गिर के अगर पंद्रह सोलह करोड़ भी आता है तो ट्रेड उसको भी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। लेकिन Pathaan is going overboard on a Monday as well. हम आपको बताए थे कि पीवीआर, आइनॉक्स, सिनेपोलिस में ऑलरेडी सबका रिकॉर्ड तोड़ दिया था, सिर्फ और सिर्फ ब्रह्मास्त्र का डे वन का बचा था, बाकी सबको पीछे छोड़ दिया था। एक लाख सोलह हजार टिकट इसने ऑलरेडी सेल कर दिए थे, सवा पांच करोड़ के आसपास का तो सिर्फ एडवांस बुकिंग ही हो गया था। तो मतलब वहां से दिख रहा था कि पंद्रह करोड़ तो लिखत में ले लो कि कमा रही है। मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी भी बहुत अच्छा खुला, तेरह परसेंट के आसपास तो और उसके बाद शाम से इवनिंग ऑक्यूपेंसी भी अच्छा है। तो सब मिला के अगर हम बताएं तो 22 से 23 करोड़ का एक्सपेक्टेशन है कि आ, कमाएगा और मेरा भी वही प्रिडिक्शन है, 22 से 23 करोड़ मेरा प्रिडिक्शन है कि पठान कमा सकता है डे नंबर 6 पे। और यहाँ इसी के साथ आराम से ये 300 करोड़ पार कर जाएगा, डॉट 6 दिन में फ्लैट 300 करोड़ पार हो जाएंगे। और फॉरेन से कितना कलेक्शन आता है उस पर अभी तक कोई डेटा नहीं है मेरे पास, इसलिए उस पर हम कोई टिप्पणी भी नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि मंडे को किस तरह का कलेक्शन करता है। ऑलरेडी 207 करोड़ कमा चुका है वहाँ पे, और सऊदी यूएई में तो वहाँ पे मतलब बड़ी बड़ी फिल्मों को तोड़ दिया, फास्ट एंड फ्यूरियस 8 वगैरह सब कुछ तोड़ दिया और सेकंड नंबर पे आ गया पठान। जिस तरह का वीकेंड कलेक्शन रहा है उसका, immense immense stardom of Shahrukh Khan overseas at its display once again. अब देखते हैं कल 300 पार होता है, उसके बाद ग्रॉस कहाँ निकल के जाता है और ये पठान जो है वो मिशन दंगल में कितना आगे बढ़ता है, कितना जल्दी जल्दी आगे बढ़ता है, क्योंकि दंगल का रिकॉर्ड तो टूट रहा है। आज से मिशन दंगल शुरू हो चुका है और पहला जो दिन है उसी दिन इसने 300 करोड़ पार कर दिए हैं ऑलमोस्ट। कहा तो यही जा रहा है कि अभी तक 300 करोड़ पार हो चुका है, तो आराम से हम लोग को कल 22-23 करोड़ का नेट कलेक्शन देखने को मिल सकता है, इनफैक्ट ज़्यादा भी मिल सकता है, लेकिन अब से थोड़ा सा लिमिट में थोड़ा सा हम प्रिडिक्शन देंगे। आगे चला जाए तो अच्छा है, थोड़ा सा ओवरबोर्ड जाके थोड़ा नीचे आता है तो फिर थोड़ा खराब लगता है, इसीलिए 22 से 23 करोड़ मेरा प्रिडिक्शन पठान का डे नंबर 6 यानी कि ऑल इंपॉर्टेंट मंडे टेस्ट। आपका क्या प्रिडिक्शन है पठान का जरूर बताना। और मंडे को मतलब इतना करोड़ कमाने के बाद, मतलब समझ के देखो 280 करोड़ कमाने के बाद मंडे को आके अगर 23 करोड़ कमा रहा है ना फिल्म, यानी कि आपके फिल्म में स्टेमिना है और ये लंबी रेस का घोड़ा है और ये भागेगा, बहुत तेज भागेगा। अगर गिरते पड़ते भी भागता है ना, मान लो 23 करोड़ कमाता है, उसके बाद अगले दिन 18 19 ऐसे करके भी कमाता है ना, तो फ्राइडे और सैटरडे संडे फिर से जंप लेगा और देखते देखते आराम से 400 करोड़ के आसपास हम लोग फरवरी के पहले वीक में पहुंच चुके होंगे और मतलब दंगल टूट चुका होगा और अगला टारगेट होगा KGF chapter 2। So this is where Pathaan, the euphoria, the phenomena is heading. आपका क्या ख्याल है कि कितना होगा मंडे का कलेक्शन और कहां पे जाकर रुकेगा? क्या लाइफ टाइम कलेक्शन हो सकता है? क्या वो 500 करोड़ के पास जा सकता है या नहीं जा सकता है उस जाइगेंटिक बाहुबली 2 के रिकॉर्ड के आसपास? कमेंट में बताना। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना ताकि कोई भी वीडियो कोई भी अपडेट आए आपसे मिस ना हो जाए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you for watching.